Congress की लिस्ट सामने आई है। Congress में उम्मीदवारों का जो मामला है लंबा ही खींचता चला जा रहा है और अब एक नई लिस्ट सामने आई है। दरअसल हम बात कर रहे हैं Congress के संभावित लिस्ट की। Bihar के छह सीटों पर अभी उम्मीदवारों के नाम का ऐलान होना बाकी है। नमस्कार, Darsh News में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। Congress की लिस्ट में तीन नाम तय हो गए, उसके बाद छह नाम और बचे हुए हैं और छह संभावित नाम सामने आए हैं। जो छह सीटें हैं उस पर कौन-कौन से संभावित उम्मीदवार हैं हम उसके बारे में यहाँ बताएंगे। लेकिन आपको सबसे पहले बता दें कि जो नाम घोषित हो चुके हैं, Congress के तीन नाम घोषित हो चुके हैं, जिसमें तारिक अनवर कटिहार से उम्मीदवार बनाए गए हैं और भागलपुर से अजीत शर्मा उम्मीदवार हैं, तो किशनगंज से मोहम्मद जावेद जो वर्तमान में सांसद हैं वो उम्मीदवार बने हैं। और उसके अलावा जो छह ऐसी सीटें हैं जिन पर अभी तक उम्मीदवारों का पेच सुलझ नहीं सका है। जी हाँ, छह सीटें कौन-कौन सी हैं पहले उनका नाम बता दें आपको और उसके बाद संभावित उम्मीदवारों का नाम भी बताएंगे। तो सबसे पहले आपको बताएं कि मुजफ्फरपुर, समस्तीपुर, महाराजगंज, पश्चिम चंपारण और पटना साहिब और सासाराम, ये छह सीटें हैं जो Congress के कोटे में हैं और इससे जो है अभी तक उम्मीदवारों का नाम सामने नहीं आया है। दिल्ली के उम्मीदवार का नाम सामने आया, कन्हैया को दिल्ली से टिकट मिल गया। Bihar में वो बहुत सारा जोर लगा रहे थे और महाराजगंज सीट पर भी चर्चा थी कि उन्हें टिकट मिलेगा। हालांकि टिकट तो उन्हें यहाँ नहीं मिला, वो दिल्ली में उन्हें टिकट मिला और मनोज तिवारी के खिलाफ वो ताल ठोक रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में चार और दो छः और तीन नौ जो सीट है उनका नाम सामने आया है। तो नौ सीट पर तीन उम्मीदवार तो फाइनल हो चुके हैं और कई ने तो अभी नॉमिनेशन भी कर दिया है। लेकिन मामला मुजफ्फरपुर पर फंसा हुआ है कि मुजफ्फरपुर में आखिर कौन उम्मीदवार बनेगा। जी हाँ, मुजफ्फरपुर में उम्मीदवार का मामला इसलिए भी फंसा हुआ है क्योंकि अजय सहनी जो अभी वर्तमान में सांसद हैं, बीजेपी से हैं, छोड़कर चले आए हैं Congress में। जी हाँ, अजय सहनी ने बीजेपी का दामन छोड़कर Congress का हाथ पकड़ लिया है। वैसी स्थिति में मुजफ्फरपुर से ये माना जा रहा था कि अजय निषाद को ही मौका दिया जाएगा। जी हाँ, हम अजय निषाद की बात कर रहे हैं जो कैप्टन जय नारायण निषाद के बेटे हैं और उन्होंने बीजेपी का दामन छोड़कर Congress का हाथ पकड़ा। उसके बाद ये कयास लगने लगे, चर्चा होने लगी कि अजय निषाद को ही मुजफ्फरपुर का टिकट दिया जाएगा। लेकिन जो बातें सामने आ रही हैं, जो संभावित उम्मीदवार का नाम सामने आ रहा है, और हमने आपको पहले भी बताया था कि मुजफ्फरपुर से कौन से संभावित उम्मीदवार होंगे, तो उसमें हमने इस नाम का जिक्र किया था।
और अब फिर से एक बार यही नाम सामने आ रहा है। हम बात कर रहे हैं विजेंद्र चौधरी की। जी हाँ, मुजफ्फरपुर के कद्दावर नेता हैं, वर्तमान में विधायक भी हैं, उनका नाम सबसे ऊपर है। हालांकि अजय, अजय निषाद के बारे में अगर कहें तो अजय निषाद जो दावेदार हैं, लेकिन जितने, अ, अभी जो नाम जो सामने आ रहा है, जो सबसे ऊपर है मुजफ्फरपुर में, वो विजेंद्र चौधरी का ही है। हालांकि आखिरी वक्त में क्या होगा ये संभावित लिस्ट है, हम जो आपको बता रहे हैं, और इसमें आखिरी वक्त में उलटफेर संभव है। ऐसे में अजय निषाद भी टिकट पा सकते हैं, लेकिन विजेंद्र चौधरी का दावा सबसे ज़्यादा मजबूत है और वो कद्दावर नेता के तौर पर जाने जाते हैं और वर्तमान में मुजफ्फरपुर से विधायक भी हैं। तो समस्तीपुर की अगर बात करें तो समस्तीपुर में सनी हजारी का नाम सबसे ऊपर है, या यूं कहें लगभग फाइनल है। सनी हजारी जो महेश्वर हजारी के बेटे हैं, महेश्वर हजारी जो नीतीश सरकार में मंत्री हैं, यानी नीतीश सरकार में मंत्री के जो बेटे हैं सनी हजारी, जिन्होंने हाल में ही Congress ज्वाइन किया है, उनको टिकट मिलना तय माना जा रहा है समस्तीपुर से। तो समस्तीपुर की लड़ाई भी दिलचस्प होगी जैसा कि माना जा रहा है, क्योंकि एक तरफ दूसरे जो मंत्री हैं नीतीश सरकार के अशोक चौधरी, उनकी बेटी शांभवी चौधरी मैदान में उतर चुकी हैं और अब ये दूसरी तरफ अगर कहें तो महागठबंधन के उम्मीदवार के तौर पर नीतीशी सरकार के दूसरे मंत्री महेश्वर हजारी के बेटे सनी हजार, हजारी मैदान में उतरने जा रहे हैं। तो ये बात हो गई मुजफ्फरपुर और समस्तीपुर की। आगे बढ़े, महाराजगंज की चर्चा कर ले, क्योंकि महाराजगंज पर लगता है सबसे ज्यादा पेच फंसा हुआ है, क्योंकि महाराजगंज में तरह तरह के नाम की चर्चा हुई, कई लोगों के नाम की चर्चा हुई और जिस कन्हैया की हम चर्चा कर रहे थे वो भी महाराजगंज से दावेदार बने थे। हालांकि कन्हैया अब दिल्ली के उम्मीदवार हैं, दिल्ली में जो है उत्तर पूर्वी दिल्ली से वो मनोज तिवारी के खिलाफ ताल ठोकेंगे, लेकिन महाराजगंज में आखिर कौन कैंडिडेट बनेगा, बड़ा सवाल है। और हमने ये बात आपको बताई भी थी पहले कि जिस तरह से Bihar प्रदेश Congress के अध्यक्ष अखिलेश प्रसाद सिंह अपने बेटे के लिए प्रयासरत हैं। जी हाँ, अखिलेश प्रसाद सिंह के बेटे आकाश कुमार सिंह का नाम सबसे ऊपर चल रहा है महाराजगंज के उम्मीदवार के तौर पर। हालांकि यहाँ पर विजय शंकर दुबे का भी नाम सामने आ रहा था, लेकिन अब यह माना जा रहा है कि महाराजगंज से अखिलेश प्रसाद सिंह के बेटे आकाश कुमार सिंह को टिकट दे दिया जाएगा Congress का। तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। मुजफ्फरपुर से विजेंद्र चौधरी सबसे ऊपर हैं और उसके बाद समस्तीपुर से सन्नी हजारी का नाम लगभग तय है और महाराजगंज से अखिलेश प्रसाद सिंह जो प्रदेश Congress अध्यक्ष हैं Bihar के, उनके बेटे आकाश कुमार सिंह का नाम सबसे आगे चल रहा है। <coughs> बात पश्चिम चंपारण की कर लेते हैं और पश्चिम चंपारण पे शायद इस नाम पर किसी को ऐतराज नहीं है। पश्चिम चंपारण से शाश्वत केदार, जो केदार पांडे कद्दावर नेता हैं, उनके बेटे हैं शाश्वत केदार, उनको टिकट मिलना लगभग तय माना जा रहा है, या यूं कहें कि उनके नाम पर मुहर लग गई है। आगे बढ़े तो दो ऐसी सीटें रह जा रही हैं इन नौ सीटों में जिस पर पेच फिलहाल उलझा हुआ है। जी हाँ, पेच उलझा हुआ है और बल्कि यूं कहें कि काफ़ी ज़्यादा उलझा हुआ है। जिस तरह से पटना साहिब और सासाराम की चर्चा है, क्योंकि इन दोनों सीटों पर कोई कैंडिडेट का नाम सामने नहीं आ रहा है। आपको बताएं कि सासाराम सीट पर मीरा कुमार, जो लोकसभा अध्यक्ष रह चुकी हैं, Congress की कद्दावर नेता हैं, उन्होंने स्पष्ट कह दिया है कि वो चुनाव नहीं लड़ेंगी। वैसी स्थिति में अब आगे क्या होगा? और मीरा कुमार के जो बेटे हैं अंशुल कुमार, उनके नाम की चर्चा है मैदान में उतरने की। तो मामला संभवतः यहीं फंस रहा है कि अंशुल कुमार सासाराम से उतरेंगे कि पटना साहिब से। हालांकि पटना साहिब से अंशुल कुमार के नाम की चर्चा है और अंशुल कुमार जो मीरा कुमार के बेटे हैं वो पटना साहिब से उतर सकते हैं। तो वैसे में सासाराम का नाम फिलहाल अभी सस्पेंस में है। तो सासाराम का जो ऑप्शन है वो मीरा कुमार के बेटे के लिए है और पटना साहिब, ये दोनों ऑप्शन है, जिसमें पटना साहिब की सबसे ज़्यादा चर्चा है कि मीरा कुमार के बेटे अंशुल कुमार को उतारा जा सकता है। तो सासाराम में कौन कैंडिडेट होगा, कोई नया चेहरा होगा, जिस तरह से ये बातें कयास लगाई जा रही हैं। तो Congress के ये इन नौ सीटों का गणित जो हम आपको बता रहे थे कि आखिर क्या है, तीन सीटें जो फाइनल हो चुकी हैं। फिर से एक बार जल्दी जल्दी में बता दें, मोहम्मद जावेद जो वर्तमान में सांसद हैं, एकमात्र महागठबंधन के सांसद हैं Bihar से, किशनगंज से मोहम्मद जावेद, उनका नाम तय हो चुका है Congress से। उसके अलावे तारिक अनवर और तारिक अनवर कटिहार से और अजीत शर्मा भागलपुर से, ये तीन नामों का ऐलान किया जा चुका है, नॉमिनेशन भी हुए हैं। और उसके बाद आगे जो अभी छः सीटें बाकी हैं तीन सीटों के अलावा, जिसमें मुजफ्फरपुर में चौंकाने वाला नाम आ सकता है विजेंद्र चौधरी का, क्योंकि इनका नाम पहले से चल रहा था, लेकिन अजय सहनी के आने के बाद मामला दिलचस्प हो गया था। माफ कीजिएगा, अजय निषाद के आने के बाद, और अजय निषाद को ही दावेदार माना जा रहा था, लेकिन इस बीच अब जो है ये बात सामने आने लगी है कि विजेंद्र चौधरी को ही टिकट दिया जा सकता है, मुजफ्फरपुर से लड़ाया जा सकता है, जो वर्तमान में विधायक भी हैं Congress के। उसके अलावा समस्तीपुर से सन्नी हजारी का नाम तय है। महाराजगंज से आकाश कुमार सिंह, जो डॉक्टर अखिलेश प्रसाद सिंह जो प्रदेश Congress अध्यक्ष हैं Bihar के, उनके बेटे हैं, तो उनका नाम माना जा रहा है कि वो उन्हें टिकट दिया जाएगा। और उसके अलावा पश्चिम चंपारण से शाश्वत केदार का नाम तय है। तो ये Congress की लिस्ट है जो अभी तक उलझा हुआ है, Congress की गणित है। हालांकि तमाम दलों में उम्मीदवारों का पेच सुलझ गया है, आरजेडी में भी एक पेच फंसा था सिवान को लेकर, वो भी सुलझ गया। तो ऐसी स्थिति में सभी पेच सुलझ गए हैं, लेकिन Congress के इन छह सीटों का जो गणित है फिलहाल अभी नहीं सुलझ सका है। बने रहिए Darsh News के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।